न्यू ब्लॉग video में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो आज पूरी वीडियो पूरा क्लाथ वॉशिंग में ही रहेगी और आप लोग देखते रहोगे कि दोस्तों विलेज में कैसा ही क्लाथ वॉशिंग करेंगे, यानी कि कपड़ा कैसे धोएंगे दोस्तों। तो ये आप लोग पूरा वीडियो में देखोगे। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि यार आप लोग को ये दिख रहा होगा पाइप, तो इस पाइप एक ट्यूबवेल है और इसमें पानी निकलता है। तो पानी निकलने के बाद हम गंजी उसमें रख दिए हैं, एक बड़ा सा गंजी, और उसके बाद उसमें पानी है। तो और आप और दूसरे गंजी में भी आप लोग देख रहे होंगे कि उसमें कुछ कपड़े उपड़े हैं। तो इसमें वो निरमा डाल दिए थे और पानी था, उसके बाद निरमा डाल दिए थे और निरमा में उसके बाद उसके अंदर में कपड़ा वपड़ा सब डाल दिए थे। तो थोड़ा सा कपड़ा का जो भी गंदा हो वो थोड़ा गीला हो जाए। और उसके बाद ही इसमें आप लोग भरा हुआ दिख रहे हैं आप लोग गंजी, तो उसमें पानी है। तो पानी हम लोग जब कपड़े वपड़े को धो लेंगे ना, उसके बाद ही इसमें हम लोग डुबाएंगे और पानी कुछ रहेगा तो पानी भी दे दे के इसको हम धोएंगे, कपड़े वपड़े जो भी होगा। तो हमारे पास फ़िलहाल अभी कपड़े कम हैं तो उसको धो रहे हैं हम लोग। तो फ़िलहाल बहुत कपड़ा भी अभी बचा हुआ है तो उसको धोने के लिए बाकी है। तो अभी लगभग हमारा टाइम लग जाएगा, आधा एक घंटा लग जाएगा तो इसको धोने में हम लोगों को। और यहाँ आप लोगों को जो दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा, तो ये नल है, तीन पाइप वाला नल है। और ये आप लोग देख रहे होंगे इस बच्चे को कई वीडियो में आप लोग देख चुके हैं। तो जैसे कि ये बहुत ही मस्ती करता है, अब इस वीडियो में भी आप देखोगे कैसे मस्ती करेगा। ये देखिए आप लोग पानी खेल रहा है दोस्तों, देखिए। और इसके बाद हमारा क्लाथ वॉशिंग भी चल रहा है इधर। तो लगभग हमारा कपड़ा भी ख़त्म होने वाला है। अभी भी हमारा क्लाथ वॉशिंग चल रहा है, यानी कि कपड़ा धोने का काम ही अभी भी चल रहा है। हम लोग किसमें कपड़ा धोते हैं ये आप लोग देख रहे होंगे कि एक जो साबुन का डिब्बा रहता है उसमें हम लोग जो मोइल रहता है ना दोस्तों, उसको निकालते हैं और उसको कई तरह की निरमा उरमा डाल वाल के उसमें धोते हैं। उसके बाद ही जो भी गंदा रहता है कपड़े वपड़े में सब निकल जाता है और उसके बाद ही हमारा वो काम ख़त्म हो चुका है। फ़िलहाल अब हम लोग पानी में धो रहे हैं कपड़े को, जितना ही बचा है उस कपड़े को धो रहे हैं। फ़िलहाल हमारा कपड़ा भी साफ़ हो चुका है, फिर से हमारा थोड़ा सा और काम बचा है और इसके बाद ही हमारा काम भी ख़त्म होने लगेगा। अब हम ट्यूबवेल चालू कर सकते हैं क्योंकि पानी भरना है हम लोग को, तो उसमें पानी नहीं था तो ये पानी भर रहा है।
फ़िलहाल एक एक कपड़े को डालते जाना है और इसके बाद यहाँ डुबा डुबा के हम लोग को कई एक जगह में रखना है, क्योंकि जो भी इस कपड़े में पानी में रहेगा वो सब निकल जाए और उसके बाद सुखाने के लिए ही बन जाए। ये देखिए तो ये हमारा तीन दिख रहा है नल, अभी खुद चालू नहीं हुआ है तो चालू होगा तो आप लोग को ब्लॉग में दिखाएंगे कि ये तीनों नल कैसे चलेगा आप लोग को। और clothes वॉशिंग और भी ज़बरदस्त होगा हमारा, आपको वीडियो और भी बहुत अच्छा दिखाएंगे। ये देखिए फुल हो चुका है हमारा गंजी और हमारा काम भी अभी आधा एक घंटा ले चुका है, फ़िलहाल अभी लेने वाला भी है, करीबन आधा घंटा फिर से लेगा। ये देखिए आप लोग जीन्स को देख रहे होगे तो जीन्स बहुत ही दमदार है, इसको कांचने में बहुत ही कठिन होता है दोस्तों, बहुत ही कठिन। फिर भी हम लोग निरमा में और कुछ साबुन का डिब्बा रहता है उसी में घिस घिस के सब धो चुके हैं। शहरी इलाके में कुछ आप लोगों ने देखा होगा कि शहरी इलाके में बहुत ही अच्छी तरह से वहाँ सब व्यवस्था रहता है, इसलिए बहुत ही कपड़ा वपड़ा अच्छा धोने में और भी मज़ा आता है। लेकिन गांव में इतनी ही नहीं होता जो ऐसे अच्छे कपड़े धोते हैं। आप लोग दिख रहा होगा कि ये ट्यूबवेल है और ट्यूबवेल में धोना पड़ रहा है और ख़ास करके यहाँ पर कपड़ा धोने का कुछ ऐसा सामान नहीं है जो कपड़ा अच्छा से धुले। फिर भी निरमा और जो भी है उसी में धुल जाता है ये कपड़ा। गांव में इसी से ही काम चलाना पड़ता है। ये देखिए हमारा करीबन पचहत्तर परसेंट कपड़ा धुलवा चुका है, तो अब हम लोग सुखाने के लिए जा सकते हैं।
कपड़ा सुखाए सब सुखाए आगे हो।
हमारा काम भी अब फ़िलहाल ख़त्म होने वाला है, तो हमारा ब्लॉग भी ख़त्म होगा। तो फ़िलहाल हम लोग कैसे कैसे कहाँ पर कपड़ा सुखाते हैं ये आप लोग को पूरा ब्लॉग के तरीके से दिखाएंगे और भी मज़ा आएगा आप लोग को देखने में। ये देखिए फ़िलहाल आप लोग बच्चे लोग देख रहे होंगे तो ये भी हमारे फैमिली का एक मेंबर हैं जो बहुत ही नटखट और बहुत ही चालाक बच्चे हैं ये लोग। ये देखिए गांव के एरिया में कैसे कपड़े सुखाते हैं आप लोग देख चुके होंगे, और शहरी इलाका में कैसे कपड़े सुखाते हैं ये भी आप लोग देख चुके होंगे। तो फ़िलहाल आप लोग उसी तरफ कैमरा लेके दिखाएंगे तो आप लोग पूरा दिखेगा। ये देखिए थोड़ा नज़दीक से दिखा रहे हैं तो ये देखिए आप लोग के तार दिख रहा होगा तो उसमें एक कपड़ा सुखाते हुए नज़र आ रहा है। तो ये कपड़ा हम लोग सुखा रहे हैं। ये देखिए पूरा कपड़ा सुखा लिए हैं। तो फिलहाल आप लोग को बहुत ही मज़ा आ रहा होगा कि गांव के लोग कैसे कपड़े सुखाते हैं, ये आप लोगों को देखने में मज़ा आ रहा होगा। तो प्लीज़ हमारा ब्लॉग बस इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट ब्लॉग के लिए बाय बाय।